और मेरे भाई क्या हाल चाल, कैसी हो बहन, काम कर नहीं कर रहे हो? अगर बहन हो तो सुनो इस वीडियो को ध्यान से सुनो। और अगर आपकी लाइफ में कोई ऐसा लड़का है जो अपने आप को भटकते हुए राह में आपको दिख रहा है आपके प्यार में, तो हो सकता है इस वीडियो से आप उसको एक you know उस भटकी हुई राह से एक सही राह में you know may be direct कर सकते हो कि बालक ये कहाँ चल रहा है, यहाँ दाल नहीं गलने वाली, यहाँ जो तू राजमा बनाना चाह रहा है उसके लिए मसाले नहीं हैं, मत आओ यहाँ पे। आह, इस टॉपिक में ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ, राइट, लेकिन प्रॉब्लम्स आती रहती हैं और टाइम आफ्टर टाइम रिमाइंड कराना ज़रूरी होता है चीज़ों के बारे में लोगों को। भाई प्रॉब्लम आई है, एक साल से लौंडा बात कर रहा है व्हाट्सएप कॉल्स और मैसेजेस पे लड़की से, and this is not a, हम यंग किसी लड़के की बात नहीं कर रहे, this is a grown up, ठीक है। कोई रिलेशनशिप नहीं थी, व्हाट्सएप कॉल्स एक साल से मतलब दोस्ती थी, ठीक है। लड़के ने, भाई साहब ने हमारी फीलिंग्स डेवलप कर ली, फाइनली उसको पता चला, संक्षेप में बता रहा हूँ चीज़ें, कि भैया लड़की की शादी हो रही है। अब वो लड़की को कन्विंस करने बैठा है कि भैया प्लीज़ नहीं बोल दो शादी में, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, लेकिन उसने अभी क्लियरली प्यार नहीं बोला, इनडायरेक्टली उसको भाव वो दे रहा है कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ एवरीथिंग। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं, एट मनसूत्रा पे अपनी प्रॉब्लम भेज सकते हैं, सोचो मत, जाओ फॉलो करो भाई को, वहाँ पे भी मैं बहुत सारे प्रॉब्लम के सोल्यूशन अभी मैं बनाने वाला हूँ, इंस्टाग्राम पे भी डालूंगा, इधर भी डालूंगा, तो मैंने सोचा इससे और तेज़ मैं डाल सकता हूँ। बाकी आप किताब खरीद सकते हो, the rudest book ever, वहाँ पे आपको दिख रही है, आप उठा सकते हो Amazon या Flipkart में। अब आए बात करें सोल्यूशन के बारे में। यहाँ पे एक सिंपल चीज़ समझो, हमें दो सिंपल कॉन्सेप्ट समझने हैं लाइफ में जो आप समझते हो, बट थोड़ा अध्ययन करना है, क्योंकि कई बार काम करते हुए प्रैक्टिस में, practical लाइफ में हम भूल जाते हैं जो चीज़ें हमें थ्योरी में बड़े दिमाग में रहती हैं। हम अभी मैं तुम्हें बताऊंगा <laughs> ये तो सबको पता है, प्रैक्टिस में वही हज़ारों करोड़ों में एक्चुअल में लोग मिलेंगे जो कि अपने पैर में कुल्हाड़ा मार रहे हैं, जानकर पैर में कुल्हाड़ा मार रहे हैं, ठीक है। ऑनलाइन और रियलिटी, दो जिंदगी में फ़र्क क्या है, ऑनलाइन लाइफ और एक रियल लाइफ में। अगर तुम इस लड़के से भी पूछोगे तो कहेगा भाई मैं इसको एक्चुअल में ऐसे जानता हूँ जैसे कि इसके जो सबसे क्लोज फ्रेंड्स होंगे उनके लेवल पे आऊँगा मैं, I am one of her closest friends, मैं इसको इतने ढंग से जानता हूँ कि हम एक साल से बात करें तो देयर इज अ सेम्बलेंस, ठीक है, ऑफ रियलिटी, जिससे हमें लगता है जब हम ऑनलाइन किसी से एक साल से बातें कर रहे हैं, जब हम कभी मिले नहीं हैं, हमने एक्चुअल में उनको कभी देखा नहीं है, उनके साथ हम पंद्रह बीस मिनट भी नहीं बिताए हमने, लेकिन हम ये बिलीव करके बैठे मन में कि ये इंसान मेरे लिए बना है, क्योंकि मैं इस फीलिंग में आ गया हूँ कि इस लड़की ने मुझे कुछ ऐसी चीज़ें बता दी हैं, फिर हम दोनों ने कुछ ऐसे इंटीमेट मोमेंट शेयर कर लिए हैं फ़ोन पे, इंटीमेट सेक्सुअली नहीं लेकिन इमोशनली, जहाँ से मैंने वो लाइन क्रॉस कर दी और अब ये रियलिटी के अंदर आ गई। ये चीज़ जो हम शेयर कर रहे हैं ये रियल है, ये एक इल्यूजन है मेरे दोस्त। ज़िंदगी में लोग इमोशन बहुत सारे मोमेंट्स हो सकते हैं। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ उसका। मैं कितने लोगों से बातें करता हूँ टेक्सटिंग में जिनसे उनकी प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूँ, तुम्हें पता नहीं है लोग कितनी खतरनाक गहरी बातें बता देते हैं, इतनी सच्ची वाली बात बता सकते हैं, हो सकता है उनकी जो बेस्ट फ्रेंड्स को ना पता हो। तो क्या मैं सोच लूँ कि मैं इस इंसान को पर्सनली जानता हूँ?
उस हिसाब से तो मुझे कंक्लूजन ड्रॉ कर लेना चाहिए, क्योंकि सेम लॉजिक वहाँ पे भी अप्लाई हो रहा है भाई। पर मैं नहीं करता, क्योंकि मैं जानता हूँ ये यहाँ पे सिर्फ अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने आया है, मुझे अपनी कुछ इमोशनल इसने चीज़ें इसको बताना इसकी इस वक्त इसकी नेसेसिटी है। तो आपको समझना है दो रीजन बहुत बड़े हो सकते हैं। एक हो सकता है आदमी आउट ऑफ नेसेसिटी आपसे कुछ शेयर कर दे क्योंकि उस वक्त मोमेंट ऐसा बैठ रखा है। दूसरा सिंपली because इंसान अपने बारे में बात करना चाहता है। वी आर सेल्फ एब्जॉर्ब्ड या फिर self important creatures, self interest कहते हैं इसको। भाई हम सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड अपनी ज़िंदगी में हैं, तो अगर कुछ सुनने के लिए बैठा हम क्यों नहीं बताना चाहेंगे उसको अपनी जिंदगी के बारे में। तुम हो जो कि मिस ट्रांसलेट कर रहे हो एक इंसान जो कि अपनी जिंदगी के बारे में गाथा गा, पूरी रामायण लिख रहा है या अपनी महाभारत सुना रहा है कि ये मुझे इसलिए सुना रहा है क्योंकि तुम भी सेल्फ एब्जॉर्ब्ड हो, सेल्फ इंपॉर्टेंट हो, तो तुमने अपने सेल्फ इंटरेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देख के इसको ट्रांसलेट किया। क्लियरली मेरे को ये इंसान इतना लाइक करता है, मैं इतना ज्यादा क्लोज आ चुका हूं इस इंसान के, इसलिए तो मुझे बता रहा है। पहले तुम्हारी यहां फटी। दूसरा पॉइंट आपको सिंपल सी बात समझनी है, ऑनलाइन रियलिटी एक कंट्रोल्ड रियलिटी है। ऑनलाइन इंसान कमेंट्स में कुछ भी लिख देता है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वो हेट भी लिख देगा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा उसको कि मैं यहाँ पे रूड हो रहा हूँ, क्योंकि उसको कॉन्सिक्वेंसेस से मुक्ति है। रियल लाइफ में कॉन्सिक्वेंसेस से कोई मुक्ति नहीं होती। रियल लाइफ में आपके एक्शंस के आपको वहीं पे कॉन्सिक्वेंसेस मिल जाएंगे। फोन के रिलेशनशिप क्या है? आपका जब मन किया आपने फोन काट दिया, आपका चार घंटे बात नहीं करी, आप अपनी ज़िंदगी में आप हो सकता है बाहर बुलडोजर चढ़ा रहे थे लोगों पर, आपके जैसे फ़ोन हुआ है आप दुनिया के सबसे सॉफ्टेस्ट इंसान बन गए। आपके पास इतना तगड़ा कंट्रोल करने की अपनी सिचुएशन को, अपनी सराउंडिंग को, अपनी रियलिटी को ऑप्शन होता है फ़ोन पे कि आप रियलिटी का राह भी नहीं टच कर रहे। आप इतने तगड़े इमोशंस तो रख के बैठे हो, बट रियलिटी में आप यहाँ पे बैठे हो, तो आप उसको सेंसिबल नहीं कह रहे। वही बात यहाँ पे यही है कि आप भाई तुम प्यार करके ऐसा बैठ गए तुम उससे शादी करोगे, पर तुमने रियलिटी में भी एक्सपीरियंसेस उस इंसान के साथ क्या गेन किए हैं, ये जो बातें बोल रही है ये रियलिटी में करती भी है कि नहीं करती। लास्ट चीज तुम एक और चीज समझो, रियलिटी क्या है। रियलिटी से भागने के लिए हम फोन रियलिटी में घुसते हैं, इट्स एन एस्केपिज्म। एक सेकंड का ब्रेक ले रहा हूँ दोस्त, तुम्हें आज के स्पॉन्सर्स के बारे में बताना है। बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है ये। प्रोडक्ट है तुम्हारा Mamaearth का onion scalp serum. This is one of the best hair products जो आप अपने बालों के लिए खरीद सकते हो। अब मैं इसके आपको रीजन बताता हूँ, साइंटिफिक रीजन क्या है। इस प्रोडक्ट में तीन मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। पहला रेड अनियन। अनियन के बारे में आप सिंपली गूगल कर सकते हो कि अनियन जूस का आपके बालों में बेनिफिट्स क्या क्या हैं, आपको खुद पता चल जाएगा। अनियन के अंदर सल्फर भरा होता है, also it's rich with antioxidants, जो कि आपके ब्रेकेज, थिनिंग, स्प्लिट एंड्स, इन सब चीजों को फिक्स करता है, डैंड्रफ कम करता है, आपके बाल झड़ने से रोकता है। नियासिनामाइड आपके हेयर ग्रोथ को स्ट्रॉन्ग करता है, बेसिकली हेयर फॉल को कम करता है क्योंकि वो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा देता है सर में आपके बहुत ज्यादा। लास्टली आता है तुम्हारा पी स्प्राउट, जो कि एंटीऑक्सीडेंट से भरे हुए हैं, ऑल्सो उसमें बहुत ज्यादा न्यूट्रिएंट्स भरे हैं जिसकी वजह से हेयर ग्रोथ आपकी बढ़ती है। अब आपको यूज कैसे करना है ये समझो। आपको सिंपली रात को सेरम लगाना अपने बालों में और सो जाना है। सुबह उठ के नेक्स्ट डे आठ से बारह घंटे जब आपके बालों में सेरम से आप पूरी मसाज कर रखी है, आपको सिंपल शैम्पू और कंडीशनर से इसी रेंज का अगर आप यूज कर पाए तो और बहुत ही बढ़िया होगा अनियन रेंज के।
आपको वॉश करना है अपना बाल। Mamaearth के बारे में मैं आपको दो तीन चीज़ें बताना चाहूँगा। पहला, जब भी आप इनकी वेबसाइट Mamaearth डॉट इन से कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो they link your order to a tree they plant. उस ट्री की तुम्हारी जियो लोकेशन, स्पीशीज और इन्फॉर्मेशन आपको लिंक के साथ सेंड कर दी जाती है। Mamaearth is plastic positive, इसका मतलब कि जितना प्लास्टिक ये यूज करते हैं उससे ज़्यादा ये रिसाइकल करते हैं। ये प्रोडक्ट आप खरीद सकते हो Mamaearth की वेबसाइट पे। अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो आप कूपन डाल सकते हो Shwetabh2020। ये सेम प्रोडक्ट्स आपको Amazon, Flipkart, Nykaa इस सब जगह वेबसाइट पे भी मिल सकता है, तो आप जाके खरीद सकते हैं। Thank you. देखो भाई, हम एक डिप्राइव रियलिटी में रह रहे हैं, हमें ये भी कंसिडर करना चाहिए। बहुत ज़्यादा इंडिया का बहुत बड़ा पोर्शन ऑफ युवा, यानी कि मैं मर्दों की बात कर रहा हूँ, मेन की, इनके पास कॉन्टैक्ट एक्सपोजर है ही नहीं लड़कियों से बात करने का, ना दोस्ती है ना कुछ भी है। तो आप अगर एक लड़की की आवाज़ भी सुन रहे हो फ़ोन पे और वो इंसान आपको केयर कर रहा है, आपसे तमीज़ से बात कर ले रहा है, हंस ले रहा है और आपको प्रायोरिटी दे रहा है, तो नेचुरल फीलिंग्स आएंगी तुम्हारे अंदर, हो सकता है। पर तुम्हें यहाँ पे ये भी कंसिडर करना है कि तुम जस्ट because तुम्हारी ये रियलिटी है, इसका मतलब ये नहीं कि ये एक्चुअल में रियलिटी है और ये होना चाहिए। सिचुएशन खराब है, इसका मतलब यही नहीं कि अब हम पिटी के चक्कर में तुमसे शादी कर ले। रियलिटी जो है, सिचुएशन यहाँ पे इंडिया में फक्ड है बहुत भयंकर अमाउंट ऑफ परसेंटेज ऑफ लड़कों के लिए, क्योंकि उनके पास कोई वही नहीं है एसोसिएशन। तो जब भी कोई लड़की मिलती है उससे कुत्ते की तरह फीलिंग्स अपने घुसेड़ देते हैं उसमें। इसका मतलब ये नहीं कि वो लड़की की फॉल्ट है, समझ रहे हो? इसका मतलब ये नहीं तुम्हारी भी फॉल्ट है। सिचुएशन खराब है यार, ये प्यार रियल है, मेरी फीलिंग्स रियल है, ये लड़की मेरी एक्चुअल मुझे कभी नहीं छोड़ने वाली, जिस तरह से मुझे फोन बात करने वाली है, ये रियलिटी पे भी मुझे उतनी भाव देगी। तुम रियलिटी में कभी देखे नहीं उसको भाई, तुम्हें पता ही नहीं रियल रियलिटी में इंसान दिखता कैसे ऊपर से नीचे तक। समझो इस चीज़ को। स्पेशल रियलिटी जो होती है, ठीक है, स्पेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, डिस्टेंस, ये सब चीज़ों का, अगर तुमने कभी इसको थ्री डिमेंशनली एक तरह से देखा ही नहीं है, ये इंसान दिखता कैसा है, सिर्फ फोटो उसको देख के तुम थोड़ी समझ गए हो कि इंसान एक्चुअल में कैसा दिखता है। कॉग्निटिव डिसोनेंस आ जाएगा जब पहली बार मिलोगे एक इंसान से, दो साल पहले, दो साल से बस फोन में बातें कर रहे हो कि बहन चोद, ओ ये रियल में ऐसा है, फक ये रियल इंसान दिख रहा है मुझे। तो ये डिफरेंस समझो। लास्ट चीज़ है भैया तुम्हारी worried about super possessive husband, उसका जो भी है भाई वो उसकी प्रॉब्लम है, तुम्हारी प्रॉब्लम कहाँ से हो गई वो? या तो तुम कह रहे हो इनडायरेक्टली भाई उसके अंदर इतनी समझदारी नहीं है कि वो जो क्या इंसान चूज कर रही है अपने लिए, वो भी उसकी प्रॉब्लम है। एक्शंस हैव कॉन्सिक्वेंसेस, वो उसके एक्शंस हैं, उसके कॉन्सिक्वेंसेस वो भुगतेगी, वो उसकी प्रॉब्लम है, वो उसकी ज़िंदगी है। तुम उसके बाप नहीं हो, ना तुम उसके मसीहा हो। यहाँ पे बहुत सारे लौंडे होंगे जिनकी अभी हो सकता है उसमें खोजने वाले हो दलदल में, या फिर कुछ इस वक्त दलदल में बैठे हों। प्लीज़ इसको यूज़ करो एक मोमेंट ऑफ you know तुम्हारा अवेकनिंग की तरह। जागो जागो अगर आप ऐसी सिचुएशन में हैं कि रियलिटी और एक ऑनलाइन वर्चुअल बुलशिट जो हम क्रिएट कर रहे हैं सेफ एनवायरनमेंट, उसमें एक फ़र्क है बहुत बड़ा भाई। मेरा सिंपल सा क्वेश्चन तुम्हें ये भी पूछना है भाई, अगर तुम कह रहे हो मैं फ्रेंडशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना वरिड हूँ उसका सुपर ओवर पॉजेसिव हस्बैंड के बारे में, जो कि तुम क्लियरली कह भी रहे हो कि तुम उस लड़की से प्यार करते हो, मैं बताओ वो क्या वरिड है क्या वो सुपर वरिड है तुम्हारे फ्यूचर को लेके? कि वो मेरे दोस्त के करियर में लाइफ में क्या चल रहा है, वो भी उतनी ही वरिड है? मैं ये बस पूछ रहा हूँ। In any of the departments of your life हो सकता है तुम उसके लिए कभी इतनी बड़ी चीज़ थे ही नहीं, तुम एक एस्केप थे और तुम उसको प्रिजर्व कर रहे हो क्योंकि तुम्हारी प्रॉब्लम की स्टार्टिंग में तुमने कहा तुम लोग फ्रेंड्स थे। तुम अपने दिमाग में हज़ार एजम्पशंस लेके बैठे हो मेरे दोस्त, इसलिए कहते हैं फ्रेंड जोन लड़के अपने आप को घुसेड़ते हैं, फ्रेंड जोन लड़की नहीं कर रही। हम अपने आप को फ्रेंड के नाम पे आशिकी कर रहे हैं भाई। तो यहाँ पे जितने लौंडे हैं जो घुसे हुए हैं One Sided Love, कि मैं उस लड़की से सीक्रेटली प्यार करता हूँ दूर से, मैं उससे बात होती है फ़ोन पे, लेकिन मैं उसको लाइक करने लग गया हूँ, मेरी एक फ्रेंड है उधर पता नहीं कौन सी दुनिया किसी कोने में बैठी हुई है, मैं उससे प्यार करता हूँ भाई, वीज़ा नहीं लग रहा, पासपोर्ट नहीं लग रहा, बैंक अकाउंट में पैसे नहीं है, कोई जॉब नहीं है, कुछ भी नहीं है स्टेबल, लेकिन मैं रशियन लड़की से प्यार करने लग गया हूँ। ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स आई है मेरे पास। अजीब पागल वाली बात कर रहे हो यार। रियलिटी से थोड़ा रिलेशनशिप तो लगाओ, थोड़ी भी चीज़ को प्लीज़ मेजर करो भाई। रियलिटी क्या है, खिड़की खोलो, बाहर देखो, ये दुनिया है, ठीक है, फिर अपना बैंक अकाउंट देखो, फिर देखो मेरे फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, फिर देखो जो भी इस वक्त मैं करंटली काम कर रहा हूँ मैं कहाँ जा रहा हूँ, उसके बाद देखो इस लड़की को मेरी फीलिंग्स बारे में क्या कितना पता है। अब ये पाँचों चीज़ें उस लड़की पे डालो, उसकी रियलिटी क्या है, रियलिटी को कंसिडर करो, हवा को नहीं। एक सेफ कंट्रोल्ड जो रियलिटी ना फ़ोन की, ये बहुत डेंजरस है भाई, क्योंकि लोग इधर वादे तो बहुत तगड़े तगड़े कर देते हैं और रियल रियलिटी जब घुसते हैं तो वो वादे का वन से फाइव परसेंट भी पूरा नहीं कर पाते, उसके बाद होते हैं ब्रेकअप और डिवोर्सेस। बातें करना बहुत आसान होता है ना, मैं तो हवा में कितनी वो तो अभी पतंग उड़ा दूं भयंकर लंबी। तुम्हें आइडियल सिनेरियो क्या था भाई, जहां पहली बार तुम्हें लगा तुम्हारी फीलिंग्स डेवलप हो नहीं थी फोन में, तो मैं साफ साफ कहना था सुन मेरी फीलिंग्स डेवलप हो रही है तुम्हारे लिए, क्या तुम्हारी फीलिंग्स हैं ऐसी कुछ, you know, क्योंकि मैं तुम्हें लाइक करने लग गया हूँ। वहीं पे राइट ऑफ द बैट तुम्हारी फ्रेंडशिप खत्म थी, that friendship was over right off the bat, वहां पे उस मोमेंट पे। तो मैं जहां पे तुम अपने आप को इमोशनली ले गए थे, तो मैं वहां पे पूछना भैया ये आ रही है कि नहीं आ रही है, और अगर नहीं आ रही थी तो मैं कहना था यार you know may be मुझे अपनी फीलिंग्स करेक्ट करनी है इस वक्त और वापस फ्रेंडशिप पे जाना है अगर मैं कर सकता हूँ तो, which would have been fine अगर तुम कर सकते थे कि हाँ पाँच सेकंड में तुम्हें लाइक करने लग गया था, बट मैं देख सकता हूँ तुम्हारी फीलिंग क्या, ये सिंपल फ्रेंडशिप रहेगी जिंदगी भर, ओके मैं अपने आप को वापस ला सकता हूँ, इतनी कोई फीलिंग्स नहीं है, एक ही ऑप्शन होता है। दूसरा होता है वो लड़की लत से कह रही है कि हाँ मैं भी तुम्हें लाइक करने लग गई हूँ, फिर तुम प्रैक्टिकली देखते हो यार हम लोग कहाँ पे हैं, प्रैक्टिकली देखते हो कि हम लोग कहाँ पे हैं, क्या क्या ऑप्शंस बन सकते हैं, कैसे हम मिल सकते हैं, हम कहाँ जा सकते हैं, तुम्हें लाइफ में पार्टनर से क्या चाहिए, तुम्हें इस रिलेशनशिप से क्या चाहिए, इस वक्त तुम्हारा दिमाग कहाँ पे है, क्या तुम एक शॉर्ट टर्म ऐसी you know dating में सीन में हो, या फिर तुम एक्चुअली एक लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप ढूंढ रही हो जो कि शायद शादी में कन्वर्ट हो और आगे जाए। दुनिया में इंसान से पूछना बहुत इंपॉर्टेंट होता है चीज़ों में। कई लोग होते हैं बाईस साल की किसी लड़की से सेट करके बैठे हुए, बाईस साल की किसी लौंडे से मेरे पास किसी लड़की की प्रॉब्लम आती है, वो लौंडे का हो सकता है सिर्फ dating का सीन है, वो नहीं सोच रहा अभी लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप का, वो एक्चुअली में टाइट डाउन होना भी नहीं चाहता एक लड़की के साथ, वो शायद बस यही चाह रहा है कि हाँ मैं रिलेशनशिप चाहता हूँ बट मैं शादी बारे में सोच भी नहीं रहा। I hope ये आपको समझ में आए जितने लोग भी हैं। और हाँ आप हो सकता है अपने अगल बगल जितने लोग हैं, आपके कोई दोस्त हैं, ये सब चीज़ें आप शेयर करो लोगों को यार, थोड़ी सी practical थिंकिंग, रियलिस्टिकली चीज़ों को अपने भावनाओं को इतना ऊपर सेटअप हो करके डिस्ट्रॉय होने से बचाने के लिए ये सब चीज़ें सुनो, क्योंकि सब कोई बातें करता नहीं है रियलिटी में, मैं बहुत सच बात बता रहा हूँ।